स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में। चलिए बात करने वाले हैं crypto currency मार्केट के बारे में। अच्छा, क्या crypto ban हो जाएगी? मैं आपको एक आर्टिकल पढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है। ये जो आर्टिकल है अगर आप देख पाओगे डिस्प्ले पर, आपके सामने मैं लगा देता हूँ, आप इस आर्टिकल को देख पाओगे तो ये 1996 का है। तो इस आर्टिकल में क्या बात की जा रही थी? इस आर्टिकल में बात की जा रही थी कि जो इंटरनेट फ़ोन सॉफ्टवेयर है, यानी कि कुल मिला के जो इंटरनेट है उसको बैन करना चाहिए 1996 के अंदर। आज की डेट में बात करी जाती है कि भैया Crypto को बैन करना चाहिए। तो मेरे भाई इंटरनेट फ्यूचर था, वो कभी बैन नहीं हो पाया। हम सभी को पता है कि Crypto फ्यूचर है, ये भी कभी बैन नहीं हो पाएगा, चाहे कोई कितनी भी कोशिश कर ले। मेरे भाई जब इंटरनेट आता था लोग इंटरनेट को बुरा कहते थे, अब Crypto आया है Crypto को बुरा कहते हैं। फ़ोन आया था एक टाइम पर, सेल फ़ोन आया था, आपको याद होगा, टेलीफोन्स आए थे, उसको लोग बुरा कहते थे, इंटरनेट को, ये सब कुछ मेरे भाई जो भी आपका आने वाला विज़न है ना, लोग करंटली उसको गलत कहते ही है। इसी तरह से Crypto भी ऐसे ही है। Crypto को आज कहना है कि बैन कर दो, बैन कर दो, बैन कर दो, लेकिन हम सभी को पता है बैन नहीं होने की। इन फ्यूचर आगे जब Crypto को हम देखेंगे तो मेरे भाई एक ब्राइट ही फ्यूचर हमें देखने के लिए मिलेगा। तो ये आपकी अपडेट है। आर्टिकल मुझे लगता है कि आपको पढ़ाना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो बात हो रही है ना बैन की, ये पहली बार हिस्ट्री में नहीं की गई है, ये पहली बार भी की, पहले भी की गई हैं, आगे भी की जाएंगी, तो आपको घबराना नहीं है। अगर आपको विश्वास है Crypto के ऊपर तो जुड़े रहो, बाकी अपने भाई को फॉलो कर लो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। चलिए बढ़ते हैं अब दूसरी अपडेट की तरफ। तो दूसरी अपडेट है आपकी फिलीपींस की तरफ से। तो फिलीपींस की जो यूनिवर्सिटी है वो अब बिटकॉइन एंड Crypto कोर्स लेके आ रही है। तो मेरे भाई ये ऑलरेडी बहुत सारी कंट्रीज़ में हो गया है, यूएस के अंदर ऑलरेडी हो चुका है। यूएस के अंदर जो पहला बैच है वो पास आउट हो भी गया है, अब दूसरे बैच के बच्चे आ रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि इसी तरह से Crypto के बारे में भी इंडिया में कोर्स आए और जितनी भी एशिया में कंट्रीज़ हैं उसके अंदर भी कोर्स आने चाहिए Crypto को लेकर। बाकी फिलीपींस ने पहला कदम अपना बढ़ा लिया है टूवर्ड्स Crypto. नेक्स्ट अपडेट आपके बिटकॉइन एंड फियर ग्रीड की बात है, तो लगभग 25 के करीब है, यानी कि मार्केट में अभी एक्सट्रीम फियर है, लोग अभी डरे हुए हैं, इन्वेस्ट करने से कतरा रहे हैं। प्लस मैं आपको बता दूं, बिटकॉइन का प्राइस भी कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं दिखा रहा, ना ही ऑल्ट कॉइन्स की। लेकिन हाँ, एक फियर का सिचुएशन है, यानी कि पैसा डालने से थोड़ा सा चूक रहे हैं अभी। लेकिन जब ये न्यूट्रल पे आ जाएगा या थोड़ा सा ग्रीड में आ जाएगा तो आपको मार्केट पॉजिटिव दिखने वाली है। लास्ट अपडेट आपकी मेरे भाई, एक सर्वे किया गया है, कहाँ पर एक सर्वे किया गया है आपका यूएस पे, और पता चला है कि 16% of adult in US is already invested in crypto and crypto assets, bitcoin, Ethereum etcetera. यानी कि 16% से ज़्यादा लोग जो एडल्ट है यूएस के, उन्होंने crypto currency मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट की हुई है। इसी तरह से अगर इंडिया में देखोगे तो मैंने आपको बताया था कि इंडिया में भी रेशो बहुत ज़्यादा है, तो Crypto के अंदर जनता आ रही है। और कल मैंने आपको एक अपडेट दी थी कि 2023 के अंदर जो ऑलरेडी क्रिप्टो में इन्वेस्टेड लोग हैं वो और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लाने की सोच रहे हैं क्रिप्टो के अंदर। तो फ्राइट जो फ्यूचर है ब्राइट है, आपको जुड़े रहना है। मेक श्योर कि आपको वीडियोस पसंद आती है तो लाइक कर देना आप। बाकी ऐसे अपडेट मैं आपके लिए लेके आता रहूँगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Bye, take care and be safe.